हेलो, आज की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम स्टडी करने वाले हैं कैंडिडिएसिस या ORAL THRUSH के बारे में। ये लेक्चर आप हिंदी में देख रहे हैं। यदि आप इंग्लिश में स्टडी करना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करें, वहां से आपको इंग्लिश लेक्चर का लिंक मिलेगा, या आप डायरेक्ट चैनल को विजिट करके भी इस वीडियो को इंग्लिश में देख सकते हैं। तो क्या है ORAL कैंडि ORAL कैंडिडिएसिस या ORAL THRUSH या सिंपल कैंडिडिएसिस? सारी जो टर्म्स हैं वो सेम है। एग्जाम में आपको शॉर्ट नोट आ सकता है या शॉर्ट, ये फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह आ सकते हैं। तो जैसे भी क्वेश्चन आए, चाहे वो ORAL THRUSH हो, चाहे कैंडिडिएसिस हो या ORAL कैंडिडिएसिस हो, सबका आंसर सेम है, ये आपको ध्यान रखना है। कैंडिडिएसिस या कैंडिडियोसिस ये कुछ भी हो सेम है। ये एक माइकोसिस है। माइकोसिस मीन्स एक FUNGAL संक्रमण है, FUNGAL इन्फेक्शन है, जो आमतौर पर त्वचा या श्लेष्मा झिल्ली की सतही परतों तक सीमित रहता है और मुख्य रूप से जो ORAL म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको प्रभावित करता है और इसे ही हम ORAL THRUSH के रूप में जानते हैं। कैंडिडिएसिस मुख्य रूप से कैंडिडा एल्बिकेंस और कैंडिडा ट्रोपिकलिस नामक फंगस से होता है, बट कभी-कभी कैंडिडा की अन्य प्रजातियां भी इस रोग को कॉज कर सकती है ह्यूमन बीइंग में। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होगा, कैसे फैलता है ये? संचरण का जो मुख्य तरीका है वो है कि जो रोगी हैं, केसेज हैं और कैरियर्स हैं, उनके जो म्यूकस मेम्ब्रेन है जहां पर ये इन्फेक्शन है, चाहे वो मुंह हो, त्वचा हो, वजाइना हो, मल के स्राव, उत्सर्जन, इनके प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष संपर्क में आने से हो सकता है। इसके अलावा ये बच्चे के जन्म के दौरान यदि मां में कैंडिडिएसिस है वेजाइनल एरियाज में, तो बच्चे को भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस क्या होंगे? यदि कैंडिडिएसिस ORAL कैविटी में है, जिसे हम ORAL THRUSH कहते हैं, तो मुख्य रूप से जो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन होंगे वो लोकल होंगे। ORAL कैविटी में एक वाइट जो गाढ़ी एक मेम्ब्रेन सी बन जाएगी और जिसको रिमूव करने पर वहां पर ब्लीडिंग हो सकती है। इसके अलावा अन्य लक्षणों में शामिल होगा मुंह में दर्द या जलन होना, मुंह में ऐसे रुई जैसा कोई चीज महसूस होना, मुंह के कोनों पर सूखी हुई या फटी हुई त्वचा, निगलने में कठिनाई और मुंह का स्वाद खराब होना या स्वाद महसूस ही नहीं होना, ये ORAL कैंडिडिएसिस के लक्षण होंगे। इसके अलावा कैंडिडिएसिस अन्य अंगों को भी प्रभावित कर सकता है, तो उस केस में वहां का लोकल जो साइन सिम्टम हो सकते हैं, जैसे वल्वोवेजाइनाइटिस हो सकता है, पेरोनाइकिया हो सकता है या ओनिकोमाइकोसिस हो सकता है।
सीवियर केसेस में ये जीआईटी जैसे इसोफेगस है, स्टमक है, इंटेस्टाइन है, वहाँ के अल्सर्स या स्यूडोमेम्ब्रेन भी बन सकते हैं। और इवन और गंभीर कंडीशन में brain, central nervous system, spinal cord, kidney, प्लीहा, endocardium, liver, eyes, meninges, respiratory system या यूरिनरी सिस्टम, इन सबको प्रभावित कर सकता है। डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन कैसे होगा? सबसे पहला जो इन्वेस्टिगेशन है, स्टेप है, वो है फिजिकल एग्जामिनेशन। जैसे ही ORAL कैविटी में ये व्हाइट पैचेस दिखते हैं तो एक शंका, एक शक आता है कि CANDIDIASIS हो सकता है। कंफर्म करने के लिए उसका स्क्रैपिंग या जो बायोप्सी है उसकी जांच करवाएंगे। उसमें यदि कैंडिडा फंगस है तो इसका मतलब कंफर्म है। ट्रीटमेंट क्या होगा? CANDIDIASIS का ट्रीटमेंट हो सकता है, बहुत आसान है। इसके लिए मानक ट्रीटमेंट है एंटीफंगल मेडिसिन्स, जिसमें मुख्य रूप से फ्लूकोनाजोल ORAL टैबलेट्स दी जाती हैं। इसके अलावा एंटीफंगल माउथ वॉश जैसे निस्टेटिन माउथ वॉश, इसका उपयोग किया जा सकता है। CANDIDIASIS के गंभीर मामलों में या सिस्टमेटिक इन्फेक्शन में एम्फोटेरिसिन बी नाम की दवा का उपयोग किया जा सकता है। प्रिवेंशन कैसे होगा? रोग का कंट्रोल और प्रिवेंशन कैसे करेंगे? तो CANDIDIASIS के संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए जो भी प्रीडिस्पोजिंग कारकों वाले रोगी हैं, उनके मुंह, जीआईटी, यूरिनरी ब्लैडर, इसका कोई भी संक्रमण हो तो तुरंत उपचार शुरू करना चाहिए। फ्लूकोनाजोल कीमोप्रोफाइलेक्सिस दिया जा सकता है उन लोगों को जिनकी प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन यदि किसी का हुआ है तो उसकी इम्यूनिटी कुछ समय के लिए कम होती है, तो उसे हम फ्लूकोनाजोल कीमोप्रोफाइलेक्सिस दे सकते हैं। इसके अलावा फ्लूकोनाजोल कीमोप्रोफाइलेक्सिस दिया जा सकता है कैंसर रोगियों को जिनको कीमोप्रोफाइलेक्सिस चल रही है, क्योंकि उनमें भी इम्यूनिटी कुछ समय के लिए क्षणिक कमजोर होती है, तो उन्हें भी हम कीमोप्रोफाइलेक्सिस दे सकते हैं। इसके अलावा CANDIDIASIS की रोकथाम के लिए जो भी उनके स्राव हैं, जो दूषित वस्तुएं हैं, उनका टर्मिनल एंड कॉन्करेंट जो डिसइंफेक्शन है वो प्रॉपर किया जाना चाहिए। इसके अलावा नवजात शिशुओं में नर्सरी में जो ज़्यादातर मास लेवल पे जो इन्फेक्शन होता है CANDIDIASIS का, वो आईवी फ्लूइड्स में फंगस होने के कारण ज़्यादातर देखा जाता है। तो इसलिए जब भी आईवी फ्लूइड्स लगाएं तो उसमें एक्सपायरी डेट और कहीं फंगस तो नहीं है, फ्लूइड क्लियर होना चाहिए। यदि कुछ भी वाइटिश जैसे थ्रेड जैसा कुछ उसमें है तो तुरंत उसको डिस्कार्ड करना चाहिए। अस्पताल की नर्सरी में इस एपिडेमिक CANDIDIASIS को रोकने के लिए समय समय पर टर्मिनल और कॉन्करेंट डिसइंफेक्शन किया जा सकता है, और यदि कोई बच्चा है इन्फेक्शन वाला तो तो कॉन्करेंट डिसइंफेक्शन बहुत ही ज़रूरी है।
तो ऐसे ही उपयोगी लेक्चर्स देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फेसबुक पेज लाइक कर सकते हैं और अपने नोट्स बनाने के लिए विजिट करना ना भूलें my nursing students dot blogspot dot com. Follow कर सकते हैं मुझे ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर भी और फेसबुक ग्रुप nursingnotes भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलता रहेगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।